महाराष्ट्र में करीब 10 दिनों तक राजनीतिक घटनाक्रम चलता रहा और उसके बाद 30 जून को एकनाथ शिंदे गुट ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाई। एकनाथ शिंदे ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, जबकि पूर्व मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। घटनाक्रम में सबसे नाटकीय मोड़ तब आया जब बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने टीवी पर ऐलान किया कि devendra fadnavis उप मुख्यमंत्री पद की जिम्मेदारी संभालें। एकनाथ शिंदे के मुख्यमंत्री के रूप में आश्चर्यजनक घोषणा और devendra fadnavis की डिप्टी सीएम पद की स्वीकृति अमित शाह की छाप थी। fadnavis ने शिवसेना के विद्रोह में भूमिका निभाई। उन्होंने शुरू से ही अमित शाह को महाराष्ट्र के घटनाक्रम से अवगत रखा था। ऑपरेशन लोटस इतना गुप्त था कि जब devendra fadnavis 25 जून की रात अमित शाह और शिंदे से मिलने वडोदरा गए तो उन्होंने ठाकरे के आदमियों को दूर करने के लिए सबसे पहले इंदौर के लिए विमान पकड़ा। भाजपा ने एकनाथ शिंदे को लेकर 6 महीने से अधिक समय तक काम किया। आयकर अधिकारियों द्वारा शिंदे के एक करीबी सहयोगी के परिसरों पर छापेमारी के दौरान शिवसेना नेता विशेष रूप से बौखला गए थे। अमित शाह fadnavis ने लंबे समय से अपने मतभेदों को दूर किया हुआ है, लेकिन अमित शाह ने शिंदे के उत्थान और fadnavis के अपमान को शक्तिशाली मराठा जाति को भाजपा के पाले में लाने और सेना को कमजोर करने की दीर्घकालिक रणनीति के हिस्से के रूप में देखा। fadnavis को डिप्टी सीएम बनाने पर राज ठाकरे ने कहा कि यह डिमोशन नहीं, शिंदे की यह सलाह है। खुद devendra fadnavis को अपनी भविष्य की भूमिका को लेकर अंत तक अंधेरे में रखा गया, इसलिए डिप्टी सीएम के पद को स्वीकार करने के लिए उनकी अनिच्छा के बावजूद उन्हें स्वीकार करना पड़ा। महाराष्ट्र में मंत्रिमंडल का बंटवारा नहीं हुआ है। अब देखना यह होगा कि शिंदे गुट के पास कौन सा विभाग जाता है और बीजेपी के पास कौन सा विभाग आता है। शिंदे ने दावा किया कि उनके पास 50 विधायकों का समर्थन है, जबकि बीजेपी के पास पहले से ही 106 विधायक मौजूद हैं। निर्दलियों का समर्थन भी बीजेपी को हासिल है। फ्लोर टेस्ट से पहले ही तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दे दिया था। वहीं महाराष्ट्र में भाजपा ने सभी को चौंकाते हुए शिवसेना के बागी विधायक एकनाथ शिंदे को सीएम पद की कुर्सी दी है। इसके अलावा राज्य के पूर्व cm devendra fadnavis को उप मुख्यमंत्री बनाया। हालांकि भाजपा के इस कदम से fadnavis और उनके समर्थकों को झटका जरूर लगा है। दरअसल fadnavis आला कमान के इस फैसले से खुश नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन 2024 को लेकर पार्टी की तैयारियों को देखते हुए डिप्टी सीएम पद से इतर पार्टी द्वारा दिए गए लक्ष्य को हासिल करने में लग गए हैं। दरअसल शपथ लेने के बाद fadnavis और उनके समर्थकों में निराशा का भाव देखा जा रहा था, क्योंकि एक राज्य के सीएम को उप मुख्यमंत्री पद देना उसके परों को कुतरने जैसा बताया जा रहा था। लेकिन शुक्रवार 1 जुलाई 2022 की रात devendra fadnavis ने भाजपा विधायकों के साथ बंद कमरे में बैठक की। इस दौरान fadnavis ने विधायकों से बधाई और गुलदस्ते स्वीकार करते हुए उन्हें 2024 में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनावों के लिए तैयार होने का आह्वान किया। दरअसल भाजपा ने अगले विधानसभा चुनाव में अपने दम पर 145 से अधिक सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है। इसको लेकर कुछ रणनीतिकारों का मानना है कि शिवसेना कांग्रेस के काफी कमजोर होने के कारण इन्हें हासिल करना भाजपा के लिए आसान हो सकता है। Video desk, Amar Ujala.com।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।